सो लेट गाइस, आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं वीवो के Y22s डिवाइस के अंदर आप जो है गूगल डायलर को रिप्लेस कैसे कर सकते हैं। गूगल डायलर रिप्लेस करना काफ़ी आसान है। किसी भी फ़ोन के अंदर अगर आपको रिप्लेस करना है उसके डायलर को, तो सबसे पहले आपको सेटिंग को ओपन करना। सेटिंग में एक सेटिंग्स मिलेगी ऐप्स वाली, आप इसको देख लीजिए ध्यान से। इस वाले ऐप्स पे क्लिक करना है। इसके बाद स्क्रॉल करना नीचे, एक ऑप्शन मिलेगा enable alternate phone and contact का। अगर ये ऑप्शन नहीं मिलता तो आप यहाँ पर एक कोड का यूज़ कर सकते हो। मैं कोड भी बताऊंगा, फिलहाल हम इसको प्रेस करेंगे। जहाँ पर ये सेटिंग्स ऑलरेडी एनेबल्ड है लेकिन ये ऑफ रहेगी, इसको चेक मार्क करेंगे, सेट नाउ पे क्लिक कर देंगे और सेकंड वाले डायलर को आप डिफ़ॉल्ट कर देंगे तो आपका जो गूगल डायलर है ये जो है डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, बंद हो जाएगा और आपका जो वीवो डायलर है वो चालू हो जाएगा। लेकिन कंडीशन ये है, कुछ फ़ोनों में ये अल्टरनेटिव फ़ोन कॉन्टैक्ट और फ़ोन दोनों का अलग अलग एप्लीकेशन क्रिएट कर रहा है, कुछ फ़ोनों में यही रिप्लेस होकर यही वीवो डायलर बन जाता है। तो आपको ध्यान रखना इस चीज़ का। अगर आपने करना है कोड की मदद से तो आप डायलर को ओपन करेंगे, इसमें कोड टाइप करेंगे स्टार हैज स्टार हैज, इसके बाद double five double six double eight, again आप प्रेस करेंगे हैज स्टार हैज स्टार, इसके बाद सेम वही वाला ऑप्शन आ जाएगा। अगर आपने इसे चालू करना है तो फिर से आप ऑन करेंगे, सेट नाउ पे क्लिक करेंगे, इसके बाद सेकंड वाले डायलर को चूज़ कर देंगे तो आपका जो गूगल डायलर है वो रिप्लेस होकर आपके फ़ोन के अंदर वीवो डायलर बन जाएगा। सो ऐसे ही गूगल डायलर को रिप्लेस करते हैं। आई होप गाइज आप समझोगे यूज़ कैसे करना है। फिर भी कोई कंफ्यूजिंग होती है इसके रिगार्डिंग कॉमेंट सेक्शन नीचे है, आप हमें कॉमेंट कर सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पे आ सकते हैं, हैंडल नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।